जब कोई अमीर आदमी रिष्टा लेने जाए अबाजी ये तो लंगड़ा है आपनी बच्ची कैसे दे दें अबे लंगड़ा नहीं ये तो अमीर लोगों के चलने का स्टाइल है अरे अबाजी कैसे गरीब लोगों में ले आया आप मुझे इनकी कुर्सियां तो देखे अरे चुप हो जा तेरी फूफी का घार है ये ओए गरीबो ये शर्बत वर्बत मैं नहीं पिता ले जाओ इन्हे तो बेटा जी आप क्या पिना पसंद करेंगे रेड बुल ले आओ वो क्या होता है ड्रिंक का नाम है जाके ले आओ न रखने की बेटा ये शर्बत उठा लें भाई साब मैं अपने बेटे के लिए आपकी बेटी का हाथ मांगने आया हूं अगर आपको इतराज ना हो तो डन हमारी तरफ से रिष्टा पका अब बाजी सोचने का टाइम तो मांगते हैं अमीर लोगों के लिए सोचना नहीं पड़ता रिष्टे के लिए हाँ कर देते हैं और जब कोई हो नजीरे कैसे आना हुआ बशीरे रिष्टा मांगने आया है तेरी इतने जुरत बात बड़े करते हैं तुम्हें तमीज नहीं नजीरे घुसा ना हो बच्छा शादी के लिए खुश है इसलिए उसने खुद बोल दिया क्या मतलब रिष्टे के लिए बैठ के बात करते है हां बैठो मैं फुपा के साथ बैठूंगा चल बशीरे अब काम बता भाई तेरी बेटी का हाथ मैं अपने बेटे के लिए मांगने आया हूं तेरी जुरत कैसे हुई इसमें जुरत की क्या बात है आप भी गरीब हम भी गरीब हमारा स्टेटस एक जैसा है इसलिए हमें ना चाहिए ना बशीरे मैं तुझ गरीब को रिष्टा दे दूँ फुफे तुने दिल तोड़ दिया अबे विकारी तेरे पास भी देला है अरे तू तो शकाल से ही चर्सी लगता है चर्सी नहीं हूं धूब की वज़ा से रंग काला हो गया चाहे जो अब यो हम तुमें ये रिष्टा नहीं देंगे नजीरे बच्चों को समझा ये बात करने का सही तरीका नहीं समझाने की क्या जरूरत तुम अपने अवकाद से ज्यादा बोल रहे हो वाफु फेवाँ अवकाद से ज्यादा तू यहां पर लेंडलाड लगा हुआ है हम भी गरीब तू भी गर अच्छी तरह से खिदमत करने के बाद अब बड़ा जुल्म की आप यह कहां का पुपा है यार अगर तू हमारे घर के आसपास दिखा तो तेरी खैर नहीं मतलब अब रिष्टे की नो समझे रोक खाले यहाँ